दोस्तों, मैं MAHAY KULWINDER KHANDA आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ। स्पोर्ट्स वेव की ओर से फिर आपको अपना नमस्ते, सत श्री अकाल और आदाब अर्ज करता हूँ, कबूल फरमाएँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे UTCA CHANDIGARH की, यानी कि यूटी क्रिकेट एसोसिएशन चंडीगढ़ की। चंडीगढ़ की बात करें तो 2019 से पहले चंडीगढ़ की टीम पंजाब में खेला करती थी बतौर डिस्ट्रिक्ट, यानी कि जिला चंडीगढ़ हुआ करता था और पार्टिसिपेट करता था इंटर डिस्ट्रिक्ट में पीसीए के अंडर, पंजाब क्रिकेट एसोसिएशन के अंडर। 2019 में चंडीगढ़ को मान्यता प्राप्त हुई और ये अलग से चंडीगढ़ की टीम नेशनल लेवल पे रिप्रेजेंट करने लगी, यानी कि रणजी ट्रॉफी में इनकी अलग से टीम जाने लगी। अंडर 19, अंडर 23 और अंडर 16, ये सारे एज बैच जो हैं अलग से बतौर स्टेट ये पार्टिसिपेट करना शुरू हो गए। और आज हम बात करें तो लगभग अगर कोरोना ईयर को छोड़ दें तो 4 साल हो गए हैं ये चंडीगढ़ की क्रिकेट को चलते हुए। चंडीगढ़ को मान्यता प्राप्त होने के बाद अध्यक्ष संजय टंडन, जो कि एक नामवर शख्सियत हैं, उन्होंने काफ़ी जोर लगाया, काफ़ी उनका योगदान है चंडीगढ़ को मान्यता प्राप्त करवाने में। और उसके बाद संजय टंडन जी आजकल अध्यक्ष हैं, नामवर शख्सियत हैं, काफ़ी नाम है इनका और काफ़ी बिजी, यानी कि अपने ही काम में काफ़ी व्यस्त रहते हैं। तो आजकल ये चंडीगढ़ की जो UTCA है उसके अध्यक्ष हैं। अब बात करते हैं क्रिकेट की। क्रिकेट के हाल की बात करें तो सुनने में जो आता है वो क्रिकेट बहुत अच्छी नहीं चल रही। क्यों कि हाल ही में पिछले दिनों मुझे कुछ लड़के मिले, उन्होंने मुझे सारी बात बताई, जबकि मेरा कोई ताल्लुक नहीं है चंडीगढ़ की क्रिकेट से। उन्होंने सब कुछ बताया मुझे कि क्या चलता है, क्या है, क्या नहीं। तो सबसे पहले उनको मैंने पूछा कि आपके क्रिकेट को देखता कौन है, तो उन्होंने बताया कि सरदार मंजीत सिंह हैं जो क्रिकेट इंचार्ज हैं। उसके बाद मैंने कहा कोचेज़, कहते 3 कोचेज़ हैं जी, एक अंडर 16, एक अंडर 19 और उसके बाद सीनियर के। मैंने कहा सेलेक्टर्स, 3 सेलेक्टर्स हैं जी। तो उनसे मेरी बातें हुई, तो मैंने उनसे पूछा कि पीछे एक धरना भी दिया गया था, मुजाहरा भी किया गया था, जहाँ पर नारे लगे थे UTCA के अगेंस्ट, यानी कि चंडीगढ़ क्रिकेट एसोसिएशन के अगेंस्ट कुछ खिलाड़ियों ने नारेबाजी की थी, तो वो क्या चक्कर था? तो उन्होंने मुझे बताया कि इनका एक डिसीज़न बहुत ज़्यादा गलत था। इन्होंने एक डिसीज़न बनाया कि जो भी 30 साल से ऊपर का या 32 साल का खिलाड़ी है, वो पार्टिसिपेट नहीं करेगा। यहाँ पर मैं टिप्पणी करना चाहूँगा कि अगर हम हिंदुस्तान की टीम की बात करें तो उस टीम में उनतीस तीस साल के लड़के भी डेब्यू कर रहे हैं। अगर हिंदुस्तान की टीम में 30 साल का 31 साल का लड़का डेब्यू कर रहा है तो 32 साल के लड़के को ना खिलाना कहाँ तक वाजिब है? 32 साल का जो लड़का है, उसका राइट बनता है कि वो खेले। अगर वो फिट है, अगर वो रन बना रहा है, विकेट्स ले रहा है, अगर परफॉर्म कर रहा है तो उसका राइट बनता है। तो उस चीज़ को लेकर कई खिलाड़ियों ने प्रदर्शन किया था। उसके बाद मुझे नहीं पता कि क्या हुआ, क्या नहीं, मैनेजमेंट ने क्या डिसीज़न लिया, टंडन साहब तक ये बात पहुंची और क्या मीटिंग हुई, मीटिंग में क्या फाइनल हुआ हुआ, ये मुझे कुछ नहीं पता, इसलिए मैं इसके मामले में कुछ ज़्यादा नहीं बोलना चाहूँगा। तो अगली बात मैं करता हूँ कि जब खिलाड़ियों को मैंने पूछा कि आप किस बात से घबराए हुए हैं, तो सबने बोला देखिए हम ये परफॉर्म कर रहे हैं, ये परफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन जब सिलेक्शन होती है तो उसमें ये ये बातें आ जाती हैं। तो मैंने उनसे पूछा कि क्या बातें होती हैं, तो उन्होंने फिर बताया कि किसी लड़के ने अगर पिछले साल, बीते साल बहुत अच्छा परफॉर्म किया है बैटिंग में या बॉलिंग में, तो नेक्स्ट ईयर जो लीग करवाई जाती है सिलेक्शन मैचेस, उसमें अगर वो रन नहीं बनाता या विकेट नहीं लेता तो उसको ड्रॉप कर दिया जाता है। ये नहीं देखा जाता कि ये लड़के का जो हुनर है, जो इसका कैलिबर है, वो अच्छा है, अच्छा खेल सकता है, हम इसको टीम में लें। वो ड्रॉप कर देते हैं, चाहे वो जितना मर्जी टैलेंटेड बच्चा है। तो मैच मैंने कहा कितने होते हैं? सिर्फ दो मैच होते हैं जी, जिसके सर पे ये सिलेक्शन होती है। कहाँ पर ये एक मच्योर खिलाड़ी को बाहर बिठा देते हैं जो 28 साल का है, और उसको बाहर बिठा के 16 से बाहर कर देते हैं। 16 से बाहर करके खिलाते किसको हैं? जो इमेच्योर है, जो जो नासमझ है, स्कूली बच्चा है, उसको खिला देते हैं। तो बताइए, अगर रिप्लेसमेंट कोई करनी है तो अच्छी रिप्लेसमेंट करे ना, जिससे पता भी चले, हाँ भी उस खिलाड़ी को पता चले वाकई यार ये मेरा कॉम्पिटिटर है और इसने भी रन बनाए हैं, अगर मुझे दोबारा टीम में आना है तो मुझे भी इससे अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा। वो सब बातें ठीक, लेकिन सबसे जो हैरानी वाली बात है कि सारे साल में सिर्फ दो मैचेस खिलाए जाते हैं, प्रैक्टिस मैचेस कह लो या सिलेक्शन मैचेस कह लो, उनके सर पे ये सिलेक्शन करते हैं। और पूरी 16 की 16 जो लड़के हैं उनको जो टीम में लिया जाता है वो दो मैचों के आधार पर लिया जाता है। अब बताइए, अगर दो मैचों में छः लड़कों ने नहीं परफॉर्म किया तो छः लड़के नए डाल दिए जाते हैं, जो बाहर किए जाते हैं वो चाहे जितने मर्जी अनुभवी हैं, चाहे जैसी भी क्रिकेट खेले हैं, वो कहते हैं जी उनको ड्रॉप कर दिया जाता है। तो हैरानी वाली बात यह है कि अगर सिलेक्शन करनी है तो सारा साल पड़ा है। अगर मैं बात करूं कि सारे साल में अगर हफ्ते में दो प्रैक्टिस मैच करवाए जाएं, महीने के आठ मैच बनते हैं, तो 96 साल के मैच हो गए, एक साल में छियानवे मैचेस बनते हैं। उसकी परफॉर्मेंस लो ना तो ये ज़ाहिर सी बात है कि छियानवे मैच खेले नहीं जाएँगे, मैच तो कम ही होंगे। तो हम छः महीने का सीज़न लगाते हैं, प्रैक्टिस सीज़न, तो छः महीने में 48 मैच बन जाते हैं। हर एक ग्रुप को अगर एक मैच दो मैच हफ्ते के खिलाए जाएं तो 48 मैच बनते हैं छः महीने के। उसकी परफॉर्मेंस के आधार पे आप सिलेक्शन कर लो। लेकिन मैच सिर्फ दो या तीन खिलाए जाते हैं तो टीम बना देती दी जाती है। कम्पीट किनको करना है? जो बड़ी स्टेट्स हैं उनको। तो एक हैरानीजनक बात है कि अगर आपने ऑल इंडिया में जाके पार्टिसिपेट करना है, कंपटीशन में जाना है, तो ये दो मैचों के आधार पे टीम बना के कैसे चले जाओगे? चलो ये भी बात समझ आ गई कि ये गलत तरीका है इनका सिलेक्शन का। और सारा साल इनके जो तीन सेलेक्टर्स हैं वो कभी नेट पे नहीं जाते, कभी बच्चे को नहीं देखते, सिर्फ वो दो मैच देखते हैं जो प्रैक्टिस मैच करवाए जाते हैं। अब सारा साल वो सेलेक्टर पता नहीं क्या करते हैं क्या नहीं करते। बाकी जहाँ तक मेरी समझ की बात है, मैं तो ये कहूँगा कि बाकी स्टेट्स जो है उन्होंने अपने सेलेक्टर्स जो हैं जहाँ जहाँ मैच होते हैं वहाँ वहाँ उनके सेलेक्टर्स जाते हैं, मैच देखते हैं पूरा साल। जब टीम बनती है तो बड़ा अच्छा कंपटीशन निकल के सामने आता है, फिर उसमें से टीम बनती है, उसमें से जो बेटर होते हैं, अच्छे होते हैं, उनको टीम में लिया जाता है, फिर प्रैक्टिस मैच करवाए जाते हैं, फिर सेलेक्टर बाहर बैठे होते हैं। तो ये तो समझ आती है कि टीम बन रही है, परफॉर्मेंस के सर पे बन रही है। लेकिन चंडीगढ़ की समझ नहीं आती कि दर्जा तो मिल गया इनको एक स्टेट का, लेकिन सिलेक्शन क्लब से भी बुरी। एक क्लब क्रिकेट है, उसमें भी अगर टीम बनानी हो किसी क्लब ने तो वो भी अच्छे ढंग से देख लेते हैं कि कैसे टीम बनाए, लेकिन ये परवाह ही नहीं कर रहे। तो ये सिलेक्टर जो हैं, मुझे नहीं समझ आई कि किस बिहाफ के ऊपर ये सिलेक्शन करते हैं। फिर अगली बात बता देता हूँ कि जे अगर कोचेस की बात करूँ तो जो इनके कोचेस लगते हैं वो उनकी लैंग्वेज की बात उन्होंने की, सुन के हैरानी हुई कि माँ बहन की गालियाँ बकते हैं वो बच्चों को, माँ बहन की गालियाँ बच्चे सुनते हैं। एक ने तो मुझे बीच में से यही कह दिया कि सर अगर क्रिकेट मेरा कैरियर ना हो, मैं क्रिकेट छोड़ के सामने जाऊं, फिर मुझे गाली बक के बताए, फिर इसको मैं बताऊं कि कैसे गाली निकाली जाती है। एक महाशय इनके कोचेज कोच ऐसे हैं कि वो फाइन कर देते हैं। पाँच मिनट बच्चा लेट हो गया जहाँ पे बुलाया था तो फाइन है, अगर वो टीम लेके गए हुए हैं। मज़े वाली बात, एक लड़का एयरपोर्ट पे कुछ टाइम पहले पहुंच गया इनका, वो कहीं बैठ गया, वहाँ बैठे बैठे उसकी आंख लग गई। तो जो पॉइंट था यहाँ पे टीम ने इकट्ठी होना था, वहाँ वो तीन मिनट चार मिनट लेट पहुंचा। तो उसको वो कोच साहब महाशय कह रहे हैं कि आप पच्चीस सौ रुपया फ़ाइन जमा करवाओ। तो उसने पच्चीस सौ रुपया फ़ाइन जमा करवाया कि वो लेट आया है एयरपोर्ट पे टीम के पास। पच्चीस सौ रुपया जमा करवाया और चलते टूर में भी किसी से सौ रुपया जमा हो रहा है। अगर कोच साहब ने टीम मीटिंग के लिए चार पचपन पे बुलाया है तो चार पचास पे जो चला गया उसको फाइन है। तो पूरे पाँच बजे जो आया उसको भी फाइन है। ये स्ट्रिक्ट है कि आप चार पचपन पे ही आओगे। तो जो फाइन है वो लिया जाता है। मैं पूछना चाहता हूँ चंडीगढ़ क्रिकेट एसोसिएशन से कि वो फाइन आपको जमा करवाया जाता है? अगर नहीं करवाया जाता तो वो फाइन कहाँ जाता है? किस खाते में जाता है? किसकी जेब में जाता है? जो हज़ार रुपया, पाँच सौ रुपया, सौ रुपया, पच्चीस सौ रुपया। और पच्चीस सौ रुपया जिससे लिया, उसको ये बोला जा रहा है कि तू घर से अच्छा है, इसलिए तू पच्चीस सौ रुपया जमा कराएगा। तो वो बच्चे ने पच्चीस सौ रुपया फाइन जमा करवाया। तो ये कोचेस और जो इनके सेलेक्टर्स हैं, जो कि घर बैठे ही सिलेक्टर हैं, ग्राउंड में आके मेहनत नहीं करना चाहते, लेबर नहीं करना चाहते, जो कोचेस हैं, उनकी लैंग्वेज के बारे में आपको मैंने बताया कि उनकी लैंग्वेज ये है और बच्चे बड़ी मुश्किल से बर्दाश्त करते हैं। और प्रैक्टिस मैचों की एक और आपको बात बताऊं, जो टीम बनाते हैं ये, वो कैसी टीम होती है जो अपने चहेते हैं, वो चार एक टीम में कर दिए बैट्समैन, तो दूसरी टीम में नौ बैट्समैन कर दिए। अब सभी बैट्समैन जो नौ हैं उनमें से चार बैट्समैन ओपनर हैं, चार मिडिल ऑर्डर हैं, तो जो एक है जिसको सातवें आठवें नंबर पे जिसका बैटिंग ऑर्डर हो गया, वो क्या परफॉर्म करेगा जी लिमिटेड ओवर्स में, वो कैसे परफॉर्म कर सकता है? तो इसके बाद अगर बच्चों ने सवाल किया जी जो बैट्समैन हैं वो बांट दिए जाएं सभी टीमों में ताकि सबको प्रॉपर बैटिंग मिल सके, सबको प्रॉपर परफॉर्म करने का मौका मिले, तो उनको डांट पड़ी और चुप करवा दिया। अगर बच्चे कहते हैं कि अगर हम क्रिकेट इंचार्ज के पास जाते हैं तो वो भी हमें डांट के वापस भेज देता, बात सुनने को तैयार नहीं होता। उससे अगली बात कि एक बार सारी टीम ने अपने कोच के अगेंस्ट लिख के दे दिया जी ये कोच हमें नहीं चाहिए। टीम ऑन टूर थी, ऑन टूर टीम थी, तो वो लिख के आ गया मैनेजमेंट के पास, उसके ऊपर कोई भी एक्शन नहीं हुआ। उसके बाद उसी टीम के असिस्टेंट कोच ने लिख के दे दिया कोच के बारे में, तब भी कोई एक्शन नहीं हुआ। तो मैं यहाँ पे ये कहना चाहता हूँ कि टंडन साहब, या तो आपके पास प्रॉपर बात नहीं पहुँचती, या बच्चों के ऑब्जेक्शन नहीं पहुँचते, या आप बच्चों से कभी मिलते नहीं। जो ये नीचे ड्रामा हो रहा है बच्चों के साथ, बच्चों के साथ खिलवाड़ हो रहा है, क्योंकि बच्चे सारा साल मेहनत करते हैं और मेहनत करने के बाद उन बच्चों को सिला क्या मिलता है? एक कोच माँ बहन की गालियाँ निकालता है, दूसरा कोच जो है उसको, उसके अगर बच्चे अगेंस्ट लिख के देते हैं तो कोई एक्शन ही नहीं होता। सो मैं टंडन साहब से गुजारिश करूंगा कि इन चीज़ों के ऊपर ध्यान दें। आपने बहुत मेहनत की है कि चंडीगढ़ को अलग से मान्यता मिले, चंडीगढ़ की अलग टीम जाए। आपके बड़े अच्छे सपने होंगे, मुझे पता है, लेकिन आपके सपने तो चकनाचूर हो रहे हैं नीचे और लड़कों का कैरियर अलग बर्बाद हो रहा है। और जो लड़के इस वक्त डिस्टर्ब बैठे हैं, पंद्रह सोलह लड़के तो मुझे ही मिले थे, जो डिस्टर्ब बैठे हैं उनका जो मेंटल बैलेंस कौन करेगा? मैं टंडन साहब आपको गुजारिश करूंगा कि आप एक खुली मीटिंग करें, सबको बुलाएं और सबको मौका दें कि जिसने कुछ कहना है खुल के मुझे कहे, बताए, ताकि आप भी कुछ चेंज कर सको। सिलेक्टर्स का रवैया, सिलेक्टर्स को मैचेस देखने जाना चाहिए, नेट पे जाना चाहिए, सेंटर पे पहुंचना चाहिए, कोई नहीं पहुंचता। कोचेज हैं, अपनी मर्जी करते हैं। एक कोचेज कोच साहब है, जुर्माने पे जुर्माना, वो पैसे का पता नहीं कहाँ जाता है और वो बहाना ढूंढते हैं जुर्माना करने का, और ऊपर से माँ बहन की गालियाँ बकते हैं और वाइस कैप्टन तक को कहते बाहर बिठा दिया जी माँ बहन की गालियाँ निकाल के। ये कोई तरीका नहीं है क्रिकेट चलाने का, क्रिकेट खिलाने का। अच्छे कोचेज हैं चंडीगढ़ में, अच्छे लड़के हैं, अच्छे प्लेयर हैं, चंडीगढ़ में बहुत क्रिकेट होती है, तो आप अच्छा स्टाफ लगाएं बच्चों के साथ जो बच्चों को मोटिवेट करे, ना कि डोमिनेट करे। सो टंडन साहब, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस बात के ऊपर गौर करें। सो अपने देखने वालों को ये कहूंगा कि अगले एपिसोड में मैं कुछ और जानकारी आपकी नज़र करूंगा। अगले एपिसोड तक आप मेरा इंतज़ार करें। इस चैनल Sports Wave को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। धन्यवाद।